ऊधो तुम हो अति बड़ भागी। अपरस रहत स्नेह तगाते, अपरस रहत स्नेह तगाते, नाहिन मन अनुरागी। ऊधो तुम हो अति बड़ भागी। पुर पात रहत जल भीतर, पुर इन पात रहत जल भीतर, तारस देह न दागी। ऊधो तुम हो अति बड़ भागी।
वक्रोक्ति से अलंकृत इस पद में सूरदास जी ने जिन भावों को भोली भाली गोपिकाओं के द्वारा प्रस्तुत किया है, उसी के बारे में हमने आज बात करनी है। नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। सूरदास के इन पदों को पढ़ने से पहले हम सूरदास जी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। अष्टछाप के जहाज़ कहलाने वाले कृष्ण जी के परम भक्त, वे जन्मांध थे या बाद में अंधे हुए, अभी तक इस बारे में किसी को कुछ अच्छे से पता नहीं है। सूरदास जी के जन्म के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं तो इनका जन्म वैशाख शुक्ल पाँच दिन मंगलवार संवत, आपको पता ही है सत्तावन वर्षों का अंतर होता है संवत और सन में, 1535 विक्रमी या फिर कह सकते हैं कि 1478 ईस्वी में हुआ। ये अपने गुरु वल्लभाचार्य जी से दस दिन ही छोटे थे। रचनाएं इनकी वैसे 25 बताई जाती हैं। हाँ, इनके जन्म के बारे में दो मत हैं कि एक तो श्याम सुंदर दास जी, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी इनका जन्म गऊघाट रोनकता में मानते हैं और वार्ता साहित्य में डॉक्टर नगेंद्र जी या गणपति चंद्रगुप्त जी इनका जन्म सीही से मानते हैं। ग्रंथ की बात करें तो इनके 25 ग्रंथ बताए जाते हैं, किंतु उनमें से केवल तीन ही उपलब्ध हैं जिनके नाम है सूर सागर, सूर सारावली, साहित्य लहरी। सूर सागर भागवत की पद्धति पर लिखा गया स्कंधों में है और सूर सारावली 1107 छंदों या पदों का ग्रंथ है और साहित्य लहरी जो है वो इनके प्रसिद्ध दृष्टकूट पदों का संग्रह है।
ये सारस्वत ब्राह्मण और चंद्र बरदाई, याद है ना चंद्र बरदाई, जिन्होंने पृथ्वीराज रासो लिखा, उनके वंशज माने जाते हैं। सूरदास जी ने असल में तीन भ्रमर गीतों की योजना की है। प्रथम भ्रमर गीत की पद संख्या है चार हज़ार अठहत्तर से सैंतालीस सौ दस तक। शेष दो भ्रमर गीत कै पद जो हैं वो ये सिर्फ समझने के लिए है, इतना डीप में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। सैंतालीस सौ दस तक पहला, सैंतालीस सौ ग्यारह से बारह तक दूसरा और तीसरा सैंतालीस सौ तेरह। ये एक तरह से कथात्मक है, लेकिन अलग अलग पद हैं। हर पद की अपनी अलग कथा है, अपनी अलग बात है। भ्रमर गीत में कुल 700 पद हैं और प्रोफेसर मैनेजर पांडे ने भ्रमर के तीन रूप बताए हैं, कृष्ण का प्रतीक, उद्धव का प्रतीक और स्वतंत्र रूप। भ्रमर गीत एक तरह से होता क्या है? उपालंब काव्य होता है। हज रामचंद्र शुक्ल जी ने इसको ध्वनि काव्य कहा है। इसके बारे में अगर हम थोड़ा सरल शब्दों में करें तो बात यह है कि श्री कृष्ण ने मथुरा जाने के बाद खुद न लौटकर उद्धव के माध्यम से गोपियों के पास संदेश भेजा। वो खुद जा नहीं सकते थे और उद्धव जो हैं वो एक बहुत बड़े ज्ञानी हैं। उनके, उनको प्रेम के बारे में ज़्यादा नहीं ज्ञान, किंतु ध्यान, योग, इनका उनको बहुत अच्छा ज्ञान है और वो कृष्ण जी के साथ रहते हुए भी उनके प्रति प्रेम की अपेक्षा ईश्वरीय भाव रखते हैं और प्रभु तो प्रेम से ही प्रसन्न होते हैं। उद्धव को श्री कृष्ण जी दूत बनाकर भेजते हैं अपना। उद्धव ने निर्गुण ब्रह्म और योग के उपदेश को लेकर गोपियों की विरह वेदना को दूर करने का प्रयास किया। उनसे कहा कि मैं कृष्ण का दूत हूँ। उन्हें कृष्ण जी ने यह संदेश भेजा है कि तुम मेरा ध्यान या मुझसे प्रेम करने की अपेक्षा क्या करो, निर्गुण निराकार का ध्यान करो। अब होता ये है कि गोपियाँ क्योंकि ज्ञान मार्ग की अपेक्षा प्रेम मार्ग को पसंद करती हैं, तो उन्हें उद्धव का ये जो संदेश है वो बिल्कुल ही पसंद नहीं आता और वो एक तरह से शुष्क लगता है। अलग अलग उदाहरण देकर उन्होंने इस संदेश के विषय में कहा है, कड़वी ककड़ी कहा है, कहीं कहीं कुछ और कहा है, वो हम आगे पदों में पढ़ेंगे। तो गोपियों ने उसके साथ उद्धव का वार्तालाप होता है, तो वहीं क्या होता है कि एक भ्रमर आ जाता है पुष्प पर, भंवरा, और गोपियों ने उस भ्रमर को लक्ष्य करके, क्योंकि भ्रमर भी काला है, उद्धव भी काले हैं, कृष्ण जी भी काले हैं, तो गोपियों ने उसको लक्ष्य किया और उपालंब दिए, उलाहना कह सकते हैं। यहीं से भ्रमर गीत की शुरुआत हुई। अब पहले जो हमारा पद है उसको हम पढ़ते हैं, ऊधो तुम हो अति बड़भागी। व्यंग्य है इसके अंदर, क्या है कि गोपियां उद्धव को संबोधित करते हुए क्या कहती हैं कि हे उद्धव, तुम तो सचमुच बहुत भाग्यशाली हो।
अपरस रहत, अपरस मतलब ऊपर ऊपर रहते हो, अलिप्त रहते हो, नीरस रहते हो, अछूते रहते हो। स्नेह तगा, तगा मतलब धागा, स्नेह मतलब प्रेम, प्रेम के जो धागे से अपरस रहते हो, अलग रहते हो। नाहिन मन अनुरागी, तुम्हारा मन जो है वो अनुरागी भी नहीं है, अनुराग से रहित है, अनुराग अर्थात प्रेम से रहित है। पुर इनी पात रहत जल भीतर, पुर इनी क्या होता है? कमल, पात मतलब पत्ता, रहत मतलब रहता है, जल मतलब पानी के अंदर रहता है। पुर इनी पात, कमल का जो पत्ता है, रहत जल भीतर, जल के अंदर रहता है। तारस देह न दागी, फिर भी उसका जो शरीर है उस पर कोई भी दाग, पानी का कोई निशान, कोई दाग नहीं पड़ता। मतलब क्या हुआ कि तुम प्रेम के आकर्षण को जानते नहीं हो, तुम्हारा मन कृष्ण जी के प्रेम में कभी लीन ही नहीं हुआ। तुम जल में रहने वाले कमल के पत्ते के समान हो, जो पानी के भीतर रहकर भी पानी के दाग धब्बों से अछूता रहता है। ज्यों, उदाहरण, उदाहरण आ रहा है, ज्यों जल माह तेल की गागरी, जिस प्रकार जल के अंदर तेल की गागरी, बूंद न ताको लागी, उसको बूंद तक नहीं लगती। जैसे पानी की मटकी में तेल की बूंद रहती है, आप पानी में तेल डालेंगे तो तेल की बूंद जो है वो ऊपर ऊपर दिखती रहती है, उसके अंदर मिक्स नहीं होती है। पानी के अंदर अगर हम चीनी डालते हैं, नमक डालते हैं, वो उसके अंदर मिला, मिल जाता है, उसे आप अलग करना बहुत मुश्किल है, नहीं कर सकते हैं, रासायनिक क्रिया के बिना बिल्कुल नहीं हो सकता। लेकिन जो तेल की बूंद है वो तो ऊपर ऊपर रहती है। ऐसे ही जो वो बूंद है उसके पानी प्रभावित, वो पानी से प्रभावित नहीं होती। उसी प्रकार तुम श्री कृष्ण जी के साथ रहते हुए, जो प्रेम के सागर है उनके साथ रहते हुए भी हमेशा उनसे अछूते ही रहे। कृष्ण प्रेम को तुमने अपने मन पर आने ही नहीं दिया। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, प्रीति रूपी नदी, देखिए रूपक अलंकार, प्रीति रूपी नदी में पाँव तो डुबाया ही नहीं, बोरियो मतलब डुबोया ही नहीं, प्रेम रूपी नदी में पाँव ही नहीं डुबोया। दृष्टि न रूप परागी, तुम्हारी दृष्टि में परागी मतलब मुग्ध होना, तुम्हारी जो दृष्टि है वो सिर्फ ज्ञान को देखती है, कृष्ण के सौंदर्य पर आसक्त ही नहीं हुई। तुम ना तो रूप के पारखी हो, ना ही प्रेम के प्रभाव को जानते हो, और तुम्हारे अंदर प्रेम भाव ही नहीं है। अब सूरदास अबला हम भोरी, सूरदास जी कहते हैं कि गोपियों ने कहा अबला हम भोरी, हम तो भोली भाली अबलाएं हैं, अबला जिसके अंदर बल ना हो, निर्बल स्त्रियां हैं। क्यों?
हम निर्बल स्त्रियाँ हैं क्योंकि हम गाँव की भोली भाली स्त्रियाँ हैं, हमें नहीं ज्ञान की कोई ज्ञान की बातें आती। गुड़ चाटी ज्यों पागी, जिस प्रकार चींटी गुड़ में लिपट जाती है और अपनी आखिरी सांस तक उसके साथ लिपटी ही रहती है, उससे अलग नहीं होती है, उसी तरह से हम भी श्री कृष्ण के प्रेम में अनुरक्त हैं, उससे अलग नहीं हो सकते हैं। एक बार दोबारा ध्यान से देखते हैं कि इसमें क्या कहते हैं। उद्धव को व्यंग्य करते हुए गोपियाँ कहती हैं कि हे उद्धव, तुम तो बहुत भाग्यशाली हो, तुम तो ये उपालंब है कृष्ण जी को। क्यों उपालंब है? कि सूरदास जी ने उन लोगों पे व्यंग्य किया है अपने इस पद में, जो ईश्वर के पास रहते हुए भी ईश्वर से दूर हैं। सूरदास जी ने अपनी इस बात को गोपियों के माध्यम से प्रकट किया है कि जैसे पानी में रहते हुए भी कमल का पत्ता पानी के धब्बों को अपने ऊपर नहीं पड़ने देता, पानी में रहकर भी तेल पानी से नहीं घुलता, उसी तरह श्री कृष्ण के सदा समीप रहकर भी उद्धव जो है कृष्ण की भक्ति और प्रेम से वंचित हैं। पुरीनी पात रहत जल भीतर, तारस देह न दागी। कमल का पत्ता पानी के अंदर रहता है, फिर भी उसका रस से अलग रहता है। ज्यों जल माह तेल की गागरी, उदाहरण आ गया। ऊपर क्या था? दृष्टांत, दृष्टांत दिया है। अभी इसका शिल्प सौंदर्य करते हैं तब ये करेंगे। ज्यों जल माह तेल की गागरी, बूंद बूंद न ताको लागी, प्रीति नदी में पाँव न बोरिया। प्रीति की नदी में, प्रीति रूपी नदी में पाँव तक तो तुमने डुबोया ही नहीं, दृष्टि न रूप परागी। तुम्हारी दृष्टि में श्री कृष्ण के सौंदर्य में के प्रति आसक्ति ही नहीं है। अबला हम भोरी, सूरदास अबला हम भोरी। सूरदास जी गोपियों के माध्यम से कहते हैं कि हम तो भोली वाली अबलाएं हैं। गुर चाटी ज्यों पागी, ज्यों मतलब उपमा अलंकार आ गया यहाँ पर। अब आप कहेंगे कि ऊपर ज्यों आया था तो आपने उदाहरण कहा, यहाँ ज्यों आया है तो आपने उपमा कहा। ये अभी हम शिल्प सौंदर्य में करेंगे, क्यों है, कैसे है। तो यहाँ तक आशा करते हैं आपको समझ आया होगा। अब आप देखिए इसके अंदर से बनने वाला जो भाषागत विशेषताएं हैं, भाषा इसके अंदर माधुर्य गुणयुक्त है, ब्रज भाषा है, वो भी साहित्यिक ब्रज भाषा है। प्रसंग करेंगे प्रस्तुत पद्यांश सूर सागर के भ्रमर गीत संबंध तत्सम तद्भव शब्दावली है, अनुप्रास, रूपक, उपमा, दृष्टांत, वक्रोक्ति, उदाहरण आदि अलंकार हैं। हाँ, एक बात ये जरूर ध्यान रखनी है कि वार्तालाप शैली का प्रयोग है। वार्तालाप शैली में सूरदास जी बहुत बहुत प्रखर हैं। भाषा व्यंग्यात्मक है। अब देखिए कि इसके अंदर अलंकार कैसे हैं।
अनायास आए हुए अलंकार हैं। शुक्ल जी ने तो कहा ही है कि अलंकार तो हाथ जोड़कर सूरदास जी के पीछे चलते हैं। उधो तुम हो अति बड़ भागी, इसमें है वक्रोक्ति अलंकार। अपरस रहस रहत स्नेह तगातै, इसमें स्नेह रूपी धागा तो रूपक अलंकार। और कहाँ है प्रीति रूपी नदी, प्रीति नदी में रूपक अलंकार। उसके अलावा ज्यों जल माह तेल की गागरी बूंद न ताको लागी, इसमें है उदाहरण अलंकार। और गुर चाटी ज्यों पागी, इसमें है उपमा अलंकार। ज्यों मानो मनु जानो जनु में उत्प्रेक्षा, यहाँ कंफ्यूज होते हैं बच्चे। उसके अलावा सीसा सम समान, उपमान में उपमे की समता तुलना की जाए तो उपमा अलंकार होता है, ठीक है। पुर इन पात रहत जल भीतर तारस देह न दागी, इसमें है दृष्टांत अलंकार। ज्यों जल माह तेल की गागरी, ये बात हो गई है उदाहरण अलंकार। तो इसके अलावा शिल्प सौंदर्य की बात करें तो इन पंक्तियों में सूरदास जी ने गोपियों के द्वारा उद्धव पर उलाहना दिया है, व्यंग्य दिया है कि वह एक तरह से बड़ भागी नहीं है जो यहाँ कहा गया है, वो तो एक तरह से भाग्यहीन है जो श्री कृष्ण के साथ रहकर भी उनसे प्रेम नहीं कर पाया, प्रेम को समझ ही नहीं पाया। इस पद में कवि ने तत्सम तद्भव शब्दावली का प्रयोग किया है, भाषा माधुर्य गुण युक्त है, पद छंद और गीति शैली का प्रयोग हुआ है, भाषा व्यंग्यात्मक है। अगला करें। अगला करने से पहले एक बात बताइए कि मन की बात अगर मन में ही रह जाए तो थोड़ा दुख होता है। इसीलिए तो मोदी जी ने मन की बात और हमारे स्कूल कॉलेज में भी चलता है ना मन की बात। अगला उसी से ही संबंधित है।
मन की मन ही मांझ रही, कहिए जाई कौन पे ऊधो, नाही परत कही।
देखिए गोपियाँ क्या कहती हैं, भाव कितना प्यारा है, कितना मधुर। कहती हैं हमारी बात तो मन के अंदर ही रह गई, श्री कृष्ण से मिलने की हमें हमारी जो अभिलाषा है वो तो मन में ही रह गई है। उद्धव तुम आ गए, हमें तो लगा था। देखिए उद्धव का स्वरूप श्री कृष्ण जैसा ही है, उसी तरह का मोर मुकुट, उसी तरह का के वस्त्र, लेकिन गोपियों को लगा श्री कृष्ण है, किंतु आया कौन? उद्धव। अब वो कहती हैं कि हमारी तो बात मन के मन में ही रह गई। कहिए जाई कौन पे उद्धव, ना ही परत कही। हमें तो आशा थी कि कृष्ण जी बहुत जल्दी हमारे पास आएंगे, हमें दर्शन देंगे, लेकिन वो तो आए नहीं। अब हम किससे जाकर अपनी बात कहें।
हमसे तो किसी और से कही नहीं जाती। कहिए जाई कौन पे उद्धव, हे उद्धव मन की बात, प्रेम की जो गहराइयों की बात है, हम तो श्री कृष्ण से ही कर सकते हैं। हम अपने मन की बातें कृष्ण जी को ही कहना चाहते हैं, उनके सामने ही ये बातें कहेंगे और किसी से ना ही परत कही, नहीं कही जाती। अवधि आधार आस आवन की। अवधि आधार, अवधि मतलब समय, आधार मतलब आधार, आस मतलब आशा, आवन की मतलब आने की। क्या लगा था श्री कृष्ण जी के आने की अवधि को आधार मानकर हम तन मन को की व्यथा को यूं ही सहन कर रहे थे। अब इन जोग संदेशनी सुनी सुनी, सुनी सुनी पुनरुक्ति प्रकाश। अब इन योग संदेशों को सुन सुन कर बिरहनी बही बिरह दही, हम जो विरह की आग में जलने लगी हैं, विरहनी वियोग की जीने वाली, वियोग में जीने वाली विरह की अग्नि में जलने लगी हैं। क्या भाव है कि हम तो इस आशा के सहारे ही जी रही थी, श्री कृष्ण जी शीघ्र ही आएंगे और हमारी भेंट होगी, किंतु अब तो तुम्हारे मुख से वो खुद तो आए नहीं, उन्होंने भेज दिया तुम्हें, और तुम भी उनका कोई संदेश लाने के बजाय हमारे ऊपर उनका प्रेम जो है वो हमारे मन से निकालना चाहते हो। उसके साथ साथ क्या चाहते हो कि वो प्रेम निकल जाए और योग संदेश अंदर आ जाए, ऐसा तो हो नहीं सकता। देखिए कितना दुख है गोपियों में, कितनी व्यथा है, विरह, तड़प कितने ज़्यादा है। मीराबाई में भी बहुत थी। अब इन योग संदेशनी सुनी सुनी, अब तुम्हारे मुख से ये योग संदेश को सुन सुन कर बिरहनी बिरह दही, हम विरहनियाँ ब्रज की गोपियाँ, गोपियाँ अपने आप को क्या कह रही हैं, विरहनियाँ, विरह की दशा में जलने लगी हैं। चाहती होती गुहारी जित ही तय, जिधर भी हम विरह की आग से बचने के लिए गुहार लगाती हैं, जित ही तय जहाँ से भी गुहारी गुहार लगाते हैं, पुकारते हैं रक्षा के लिए, उत तय धार बही, उधर से ही विरह की और तीव्र लपटें हमें और जलाने लगती हैं, और ज़्यादा मतलब धैर्य कहाँ से रखें, उत मतलब उधर, धार मतलब योग की प्रबल धारा, जहाँ से तो हमने अपनी रक्षा के लिए पुकार की थी, गुहार लगाई थी, उत्तर धार बही, वहीं से तो हमें तुमने योग संदेश लाकर दे दिया, ऐसी योग संदेश की धार लेकर बहा दी है। सूरदास अब धीर धरही, क्यों मर जाता न लही। सूरदास जी क्या कहते हैं कि पहले तो आप ये देखिए, वो कह रही हैं श्री कृष्ण से मिलने के लिए विरह में ही हम पागल हो रही हैं, और हमारा दुर्भाग्य देखो कि अपनी रक्षा का लिए सहारा हम हमें लगा था कि तुम आए हो, हमें हमारे कान्हा जी का, कृष्ण का कोई संदेश दोगे, योग साधना देने लगे तुम तो तुम तो हमें और ही ज़्यादा जलाने लगे हो विरह की आग में। अब तो हमारी जो रही सही आस थी वो भी ख़त्म होने लगी है।
सूरदास अब धीर धरही क्यों मर्यादा न लही। सूरदास जी कहते हैं, गोपियों ने उद्धव से उलाहना देते हुए कहा कि हम कैसे अपने धैर्य का पालन करें, अपनी मर्यादा में रहें। कृष्ण ने ही अपनी मर्यादा का उल्लंघन कर दिया है, उसे तोड़ दिया है, मर्यादा पार कर दी है। मतलब श्री कृष्ण ने ही अपने जो प्रेम को निभाने के लिए हमसे प्रॉमिस किए थे, <laughs> कह सकते हैं आज के कलयुगी समय में हमसे जो वचन किए थे, दिए थे, वो सब उन्होंने निर्वाह नहीं किए और उन्हें तोड़ दिया है। बहुत बहुत दुख, जैसे हम किसी के विरह में ऐसा हमारे साथ हो ही ना, बल्कि चलिए अब इसकी ये देखिए कि मन की मन ही मांझ रह गई, इसका क्या मतलब है, कौन सी बात है उनके मन में जो उनके अंदर ही रह गई, ये कई बार प्रश्न आता है। उन्हें लगा था कि जब कंस का वध हो जाएगा तो श्री कृष्ण हमारे पास वापस आएंगे, ब्रज में आकर उनके साथ रहेंगे, लेकिन कृष्ण तो मथुरा के हो गए, वो तो वहाँ के राजा बन गए, उन्होंने तो हमें छोड़ दिया, भूल गए, कुब्जा नाथ हो गए वो तो, और हमारे प्रति प्रेम को समाप्त कर दिया। और साथ साथ में इस योग का संदेश भी, एक तो अपना प्रेम छोड़ दिया, ऊपर से हमारा जो एक उनका श्री कृष्ण के प्रति प्रेम ही हमारे जीवन का आधार था, वो भी उसे खत्म, उसे भी वो ख़त्म करना चाहते हैं। अच्छा, गोपियाँ जहाँ गुहार लगाना चाहती थी वहाँ से क्या संदेश आया? योग साधना का। और गोपियों ने किस तरह की मर्यादा की बात कही? तो गोपियों ने श्री कृष्ण से प्रेम की मर्यादा का पालन करने की बात कही। उनकी दृष्टि में कृष्ण ने अपनी प्रेम मर्यादा का उल्लंघन कर दिया और वो उनसे भी, गोपियों से भी ये चाहते हैं कि वो भी अपनी मर्यादा तोड़ दें और योग संदेश को अपनाएं। गोपियों को क्या प्रिय है और क्या अप्रिय है, ये प्रश्न कई बार आ जाता है। तो गोपियों को एक निष्ठ भक्ति और प्रेम प्रिय है, निर्गुण ईश्वर का संदेश अप्रिय है। अच्छा, यहाँ अगर अलंकारों की बात करें, शिल्प सौंदर्य की बात करें, तो शिल्प सौंदर्य में तत्सम तद्भव शब्दावली है, साहित्यिक ब्रज भाषा है, वही पहले वाली बात है, भाषा माधुर्य गुण युक्त, सरल, सहज और मार्मिक है, वार्तालाप और तर्क शैली से भाषा में एक तरह से रोचकता उत्पन्न हुई है, पद छंद का प्रयोग है और गेयता संगीतात्मकता का गुण है। उसके अलावा अनुप्रास अलंकार तो है ही है। मन की मन ही मांझ, उसके अलावा तन मन, निशान लगा लीजिए इनको। संदेशनी सुनी सुनी, बिरहनी बिरह दही, चाहती होती गुहारी जितही तै उत तै, और धरी धरही, इनमें अनुप्रास अलंकार है। सुनी सुनी में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। आशा करती हूँ समझ आया होगा। आया है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपने सभी फ्रेंड्स में इसे शेयर ज़रूर कर दें। आगे और दो पद करेंगे इनके, तो उसके लिए आप इंतज़ार करें। धन्यवाद।